नमस्कार दोस्तों, आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं stockformoney यूट्यूब चैनल पर। मैं बात करने जा रहा हूं कंपनी HFCL Limited के बारे में। कंपनी ने आज के दिन अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट पेश करते हुए नजर आ रहा है दोस्तों। One Y on Y basis में अगर देखेंगे एक जबरदस्त रिजल्ट पेश करते हुए कंपनी दिख रहा है। सबके ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे। पहले आइए कंपनी के जो बिजनेस है और प्रोडक्ट है उसके ऊपर थोड़ा सा नजर डालते हैं। Company generally telecom related product और इसकी सर्विसेज में एंगेज होता हुआ दिखता है। कंपनी की अगर हम प्रोडक्ट को देखेंगे, यहां पर देखिए कंपनी जो देखिए दोस्तों टेलीकॉम रिलेटेड प्रोडक्ट जैसे कि ऑप्टिकल फाइबर एंड केबल्स में कंपनी काम करता है, टेलीकॉम इक्विपमेंट बनाता है, टेलीकॉम में जो इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट है इसको भी कंपनी मैन्युफैक्चर करता हुआ नजर आता है। ऑप्टिकल फाइबर में ये देखिए फ्यूचर लाइन केबल्स कंपनी बनाता है, एरियल केबल्स और आर्मर्ड केबल्स, एफटीएक्स केबल, तमाम जैसे जितने भी केबल्स हैं, micro cables, on armoured cables company यहां पर मैन्युफैक्चर करता हुआ दिखता है। टेलीकॉम इक्विपमेंट में माइक्रोवेव रेडियोस कंपनी बनाता है, जीपीओएन मैन्युफैक्चर करता हुआ नजर आता है। इलेक्ट्रॉनिक्स में देखिए टेलीकॉम पावर, बैटरी मैनेजमेंट जो इनके लगते हैं ये कंपनी मैन्युफैक्चर करता है। सोलार का भी काम करता हुआ दिखता है। टेलीकॉम सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है, टेलीकॉम नेटवर्क सर्विसेज जैसे FTTX, in building, OFC, optical transmission, railways, telecom networks में भी कंपनी सर्विस प्रोवाइड करता है। सेफ एंड स्मार्ट सिटी जैसे में जो टेलीकॉम का जो उपकरण है दोस्तों ये कंपनी लगाता हुआ नजर आता है और इसकी सर्विस प्रोवाइड करता हुआ नजर आता है। और आने वाले समय में जो 5G का थीम चल रहा है दोस्तों, इसमें भी ये कंपनी एक अहम रोल निभाता हुआ दिखेगा। नेक्स्ट आइए कंपनी डायरेक्टली कंपनी के जो रिजल्ट है उसके ऊपर चलते हैं। देखिए यहाँ पर आज के दिन उन्होंने प्रेस रिजल्ट रिलीज करके बताया है। इनका कहना है quarter one FY twenty two consolidated revenue jumped 72.46% Y on one basis and stood at 1206.87 crore as compared to 699.76 crore in quarter one FY twenty one। देखिए यहाँ पर जबरदस्त जन जंप यहाँ पर वाई ऑन वाई बेसिस पे आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके अगर हम टोटल को कंपेयर रीजन में देखेंगे, यहाँ पर देखिए रेवेन्यू देखिए 1206 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी यहाँ पर जनरेट करता हुआ नजर आ रहा है। और ये quarter one F Y twenty one में कितना था देखिए six hundred ninety nine point seven six crore, seventy two point four six percent की वाई ऑन वाई बेसिस पे जंप आपको नजर आएगा। इबिटा की अगर बात करेंगे इसमें भी देखिए one thirty one point one two percent का जंप है दोस्तों। मार्जिन में इबिटा मार्जिन में देखिए four zero three BPS basis point आपको नजर आएगा।
11.85% था, बढ़ के 15.88% हो गया है। पीएटी में देखिए 325.82% का जंप है, 21 करोड़ से 90 करोड़, कहाँ 21 करोड़ था, अब देखिए बढ़ के आ गया है 90 करोड़ इस क्वार्टर में। पेट मार्जिन की अगर बात करेंगे, इसमें देखिए आपको नजर आएगा 3.04% था और अब बढ़ के 7.52% हो गया है। रिजल्ट को अगर हम दोस्तों क्यू वन क्यू बेसिस पे देखेंगे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसको अगर तुलना करेंगे, ये देखिए quarter four F Y twenty one में था एक हज़ार तीन सौ इक्यानवे करोड़ रेवेन्यू, जबरदस्त कंपनी उस टाइम कमाता हुआ नजर आया था। बट यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर quarter one F Y twenty two में घट गया है, बारह सौ छह करोड़ का रेवेन्यू सिर्फ कंपनी जनरेट किया है। तेरह परसेंट की आपको यहाँ पर गिरावट नजर आएगा रेवेन्यू में। इबिटा में दो दशमलव दो फोर परसेंट की जंप है और मार्जिन में भी देखिए यहाँ पर आपको thirteen point four seven percent आपको नजर आएगा quarter four F Y twenty one में, और ये अभी आया है fifteen point eight eight percent. P A T में देखिए four point nine eight percent की जंप है और पेट मार्जिन में अब देखिए six point two one percent था, अब आया है seven point five two percent. देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में थोड़ा सा रेवेन्यू में आपको यहाँ पर गिरावट नजर आएगा, बट ओवरऑल देखेंगे दोस्तों एक ज़बरदस्त कंपनी यहाँ पर रिजल्ट पेश करते हुए नजर आ रहा है। आप बिल्कुल इस कंपनी के ऊपर नजर बना के रख सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम कंपनी की और कुछ पैरामीटर को देखेंगे, पहले आइए कंपनी की जो प्राइस परफॉर्मेंस है कैसा यहाँ पर ये कंपनी परफॉर्म किया है उसके ऊपर नजर डालते हैं। कंपनी देखिए पिछले एक साल में जबरदस्त Return पाँच सौ चौवालीस दशमलव फोर जीरो परसेंट की Return कंपनी कमा के दे दिया है। एक महीने में देखिए seventy six point three seven three percent की Return है और तीन महीने की अगर बात करेंगे दो सौ बहत्तर पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट का Return कंपनी पिछले तीन महीने में आपको कमा के दे दिया है दोस्तों। तीन साल में देखिए दो सौ एक दशमलव पाँच दो परसेंट का Return है। मंथली एवरेज डिलीवरी परसेंटेज 26.35% है और वीकली एवरेज देखेंगे तो ये 31.62% नजर आता है। इसके पिछले ट्रेडिंग सेशन में कंपनी में देखिए 100% की डिलीवरी उठाया गया था दोस्तों। नेक्स्ट अगर हम कंपनी की और कुछ पैरामीटर को देखेंगे, यहाँ पर देखिए कम्युनिटी सेंटीमेंट 87% यहाँ पर पीपल्स इसको बाय करने के लिए सजेस्ट किए हुए हैं। नेक्स्ट अगर हम कंपनी के नंबर्स को देखेंगे दोस्तों, पिछले क्वार्टर के नंबर्स को देखेंगे तो यहाँ पर एनुअल नंबर को थोड़ा देखते हैं। यहाँ पर एनुअली कैसे परफॉर्मेंस कर रहा है। 2017 में दो सौ, दो हज़ार एक सौ इकतीस करोड़, ये चार हज़ार चार सौ बाईस करोड़ यहाँ पर 2021 में कंपनी आपको नजर आ, आएगा। थोड़ा सा यहाँ पर 2019 में हाईएस्ट रेवेन्यू था, बट यहाँ पर कंपनी यहाँ पर डिसेंट रेवेन्यू यहाँ पर प्रोड्यूस करते हुए दिख रहा है। नेट प्रॉफिट में भी ज़्यादा गिरावट नहीं है, कंपनी का ठीक ठाक यहाँ पर चल रहा है दोस्तों। ईपीएस की अगर ईयर वाइज बात करेंगे भी कंपनी 1.86% का 1.86 का अर्निंग पर शेयर आपको मेंटेन करते हुए नजर आ रहा है। बट यहाँ पर एक चीज नजर आता है, प्रमोटर द्वारा किए गए प्लेज शेयर। बट यहाँ पर देखिए कंपनी का जो पहला पहले 38.64% है 2020 में इनका होल्डिंग, इसमें से 67% ये लोग प्लेस करके रखे थे। फिर यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा अनप्लेस किए, 55.48 आया। फिर सितंबर 2020 में 47.33, या 44.72। अब देखिए मार्च 2021 में यहाँ पर 44.72% की आपको जो है टोटल शेयर का प्लेज होता हुआ टोटल प्रमोटर का आपको नजर आएगा। बट यहाँ पर एक पॉजिटिव साइन ये है कि ये लगातार क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो प्रमोटर है अपना शेयर छुड़वाते जा रहे हैं। एफ आई आई की अगर बात करेंगे, इन्होंने देखिए दो दशमलव एक आठ परसेंट की होल्डिंग इनके पास है। D I I zero point zero seven percent की होल्डिंग है। बा, बाकी जो है दोस्तों पब्लिक होल्ड करते हैं पचपन दशमलव सात परसेंट। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे होल्डिंग वाइज थोड़ा सा यहाँ पर क्योंकि प्लेस्ड है दोस्तों शेयर तो थोड़ा सा यहाँ पर कमजोर पड़ जाता है कंपनी। बट यहाँ पर जिस सेक्टर में काम करता है नंबर वन जो है कंपनी है और ये आने वाले समय में और भी बेहतरीन प्रदर्शन कर सकता है दोस्तों। और प्रमोटर जिसके चलते कंपनी अगर मुनाफा में आया तो आराम से प्रमोटर जो है अपना शेयर गिरवी रखा हुआ शेयर को छुड़वा सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम कंपनी की और कुछ पैरामीटर में बैलेंस शीट को देखेंगे, यहाँ पर देखिए 1748 करोड़ का यहाँ के पास रिजर्व एंड सरप्लस देखने के लिए मिलेगा और ये आपको ईयर वाइज ये रिजर्व एंड सरप्लस आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है। लॉन्ग टर्म में देखिए 197 करोड़ का यहाँ पर बोरोइंग्स है और शॉर्ट टर्म में 530 करोड़ का कंपनी के पास बोरोइंग्स नजर आता है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की अगर बात करेंगे, ये देखिए दो सौ तिरानवे करोड़ का कैश कंपनी के हाथ में है और यहाँ पर करेंटली फाइव दशमलव सिक्स वन करोड़ का कंपनी इन्वेस्टमेंट करके रखा है। टोटल एसेट भी ईयर वाइज आप देखेंगे तो बढ़ता हुआ नजर आ गया, 3904 करोड़ का भी टोटल एसेट कंपनी के पास हो गया है। कंपनी देखिए मार्केट कैप अगर देखेंगे 11,425 करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है और पी अभी बात करेंगे तो ये 47.2 पी पे कंपनी ट्रेड कर रहा है। आरओसी देखिए 20.0% मेंटेन करके रखा है और Return ऑन इक्विटी की अगर बात करेंगे 13.5% का यहाँ पर आपको नजर आएगा। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 0.45 है और टोटल डेप्ट की बात करेंगे दोनों मिला के 861 करोड़ का सिर्फ कंपनी के पास डेट नजर आता है दोस्तों। कंपनी देखा जाए अभी के लिहाज से 5G की जो थीम की चलते आप देखेंगे तो जबरदस्त कंपनी है दोस्तों। आने वाले समय में इसका बहुत सारा कैपेक्स भी है, आप बिल्कुल इस कंपनी के ऊपर नजर बना के चल सकते हैं। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। जय हिंद।